नमस्कार दोस्तो अपना मेटिकल टीप्स के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं ग्रोमेड एडी विटामिन बेबी ओयल के बारे में इसमें कौन कौन सी कॉंपोजीशन है और इसके क्या फायदे है और इसे कितने साथ तक के बच्चों को इस करना चाहिए और इससे होने वाले क्या क्या फायदे है तो वीडियो को पूरा देखे ताकि समझ में आ सके तो दोस्तो सबसे पहले में बता देना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपको स्वास्ते से सबंदीत या मेडिसीन से सबंदीत जनकारी लेनी ह हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाला मेरा हर वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो दोस्तों एडी वीटामिन ओयल में में कॉम्पोजीशन है वीटामिन ए डी ए एंड ओलिव ओयल यह तीनों वीटामिन बहुत ही ज्यादा इंपोर्टें को जो सरीर में हडी होती है उसे मजबूत बनाता है और वीटामिन ए इसे मजबूत बनाने में मदद करता है और ऑच्छे इसमें मेट्रीन कुतने में डाला गया है और अब समझ लेते हैं इसके फायदे के बारे में और यह तेल किस तरह से लगाना चाहिए इसे हम बेवी में उज़ कर सकते हैं बेवी जब चार महिना से उपर हो जाए तो बचे को नहाने से आदे गंटे पहले इस ओयल से मसाज करें और सबसे पहले इस तेल को थोड़ा सा लगाना है देखने के लिएगी आपके बेबी को ये तेल सेट कर रहा है या नहीं कर रहा है जिसको सेट नहीं हो करेगा तो उसके सरीर में रेडनेस और लाला दाने चकते होने लगते हैं यानि रियक्शन करता है तो इसी लिए पहले थोड़ा सा हाथ में लगा कर देख लें, अगर कुछ side effect देखने को नहीं मिलते हैं, तो आप लगा सकते हैं, ऐसे तो ये problem होता नहीं है, मगर अपने से कुछ साउधानियां रखनी होती है, और जब भी दिन में अपने बेबी को मसाज करें, तो इस तेल से ही करें, शुबह हो या साम हो, ये vitamins तेल है, आप 200 email में भी आता है, 200 email में भी आता है, 304 email से उपर भी आता है, जिसका प्राइज अलग-अलग होता है, वीडियो के आखरी में बताना चाहेंगे, कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है, तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दे, और वीडियो के लाइक से अरकाना ना झाल नवाद